गुजराव चुनाव में B.A.P. ने किर्केटर रविंदर जटेजा की पतनी रिवा जटेजा का टिकेट लगबख फैनल कर दिया है। जल्ली पार्टी की ओर से उन his टिकेट देकर चुनाव मैदान में उतार दिया जाएगा। बतादे कि रिवा जट्रया पेशे से mechanical engineer हैं उन्होंने बर्ष 2016 में रविद्र जट्रया से शादी रचाई थी बाई पार्टी सूत्रों के मताबिक केंद्री चुनाव समीती ने रिवा जट्रया का नाम प्रताबित किया था रिवा जट्रया आज किंद्री चुनाव समीती के पद अधिकारियों से मुलाकात करेंगी इसके बाद इस संबन में अधिकारिक घोशणा भी कर सकती हैं पतादे के करीब 29 साल ते सत्ता में रह रही बीजेपी इस चुनाव में किसी भी तरह का रिस्क लेना नहीं चाती है विजे, रोडाली और पूर्व उपमक्मंत्री नितन पटेल जैसे कद्दावर नेताओं के भी नाम शामिल है वही तर्क दिया जा रहा है कि नेताओं के 75 साल की उम्र पूरी कर ली है इसी प्रकार पार्टी विधाको और सांसदो रिष्तेदारों के टिकेट भी काट रही है बाई पार्टी के बताविक किरकेटर रविंद जटेजा की पतनी कडिब 3 साल थे पार्टी में सक्रिये है कांग्रेस के वरिष्टनेता हरी सिंग सुलंकी की रिष्तेदार रिवा जटेजा पेशे से मेकैनिकल इंजिनियर है पतादे के हाली में कांग्रेस छोड़कर आया हारदिक पटेल और अलपेश ठाकोर को बीजेपी का टिकेट मिलने की संबाबना है दावा किया जा रहा है कि इनके नाम बीजेकवी की पहली लिष्ट में आ सकते हैं पार्टी के मताबिक पार्टी के राष्टी अद्दक जेपी नड़ा के निर्तरदबाला पैनल जल्द ही पिरत्याशियों के नाम पर बिचार करने के बाद उनकी सूची जारी करेगा इस पैनल में पिर्धान मंत्री नरेन मोदी के अलावा केंद्रिय गरह मंत्री अमिर्शा और रक्षा मंत्री राजना सिंग भी शामिल होंगे बदा दे कि ये पिर्धान मंत्री और केंद्रिय गरह मंत्री का होम स्टेज भी है मंगलवार को पार्टी की कोड गुरुब में दिल्ली के पैनल से मुलाकात की है बहीं जेपी नड़ा के आवास पर करीब तीन घंटे तक चली इस बैठक में चुनाव की पूरी रणनती तैकी गई है इसमें गुजुरात के बुकमंत्री बुपेंद्र पटेल, पिर्देश अद्दग, सियार पाटिल और केंद्री मंत्री मंसुक मंडाग ये आदी लोग शामिल हुए थे बता दे के इस तरह से किर्केटर रविंद्र जतेडा की पतनी का टिकेट बीजे पीजे फिलाल फाइनल ही बताया जा रहा है जिस पर अंतिम और आखरी मोहर लगना बाकी है देखते हैं क्या इसमें भी वैप पूरी तरह से सपल हो पाती है